Hello my dear students, welcome to Science and Fun 11th and 12th. तो आज 11th के बच्चों के लिए मैं cell the unit of life chapter लेकर आई हूँ। My name is Sonam Mohini and I am your biology educator. आज हम लोग पढ़ेंगे cell the unit of life, quick revision करेंगे क्योंकि पूरा डिटेल में चैप्टर करने का अभी तो लास्ट टाइम में कोई है नहीं फ़ायदा, है ना। तो हम जितना जल्दी टाइम को सेव करके जल्दी जल्दी फटाफट से सारी चीज़ें रिवाइज कर ले उतना ज़्यादा अच्छा होगा हमारे लिए। तो फटाक से चलो और पहला टॉपिक हम लोग स्टार्ट करते हैं सेल का। तो सेल थ्योरी, सेल थ्योरी के बारे में आप लोगों ने पढ़ा ही होगा ऑलरेडी, आप, अ, लोअर क्लासेस में ऑलरेडी पढ़ चुके होंगे। सो स्लीडन एंड श्वान तो दोनों ने मिलकर फॉर्मुलेट की थी सेल थ्योरी को, and they propose that the body of animal and plant are composed of cells and product of cells. Cells के बारे में उन्होंने इस थ्योरी में बताया, कौन-कौन सी चीजें उन्होंने थ्योरी में बताई ये भी आप लोगों को पता है, है ना। उन्होंने बताया कि सेल्स के आउटर लेयर में एक थिन लेयर होती है जिसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। रुडोल्फ वर्शो ने सबसे पहले मॉडिफाई किया और give, uh, he given the final shape to the cell theory. All cell organisms are composed of cell and products of cells. All cells arise from pre-existing cells. उन्होंने एक थ्योरी दी थी, उन्होंने लिखा था ओमनिस सेलुला ई सेलुला, राइट। इसका क्या मतलब होता है कि सारे ही सेल्स जो डिवाइड होते हैं वो किसी ना किसी प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही आए होते हैं, पर उन्होंने ये नहीं बताया था कि जो सबसे पहला सेल जो ओरिजिनेट हुआ होगा इस वर्ल्ड में, इस प्लैनेट में, वो कहाँ से आया। तो वो तो हम इवोल्यूशन में पढ़ते हैं, इसमें तो हम पढ़ेंगे भी नहीं, है ना। चलिए तो आगे चलते हैं। सेल थ्योरी के बाद प्रोकैरियोटिक सेल्स देख लेते हैं, एक ओवरव्यू देख लेते हैं। आप लोगों को पता ही है, अ, रो-, अ, रुडोल्फ वर्शो का हम लोगों ने देख लिया। फिर रॉबर्ट हुक ने सेल मेम्ब्रेन की डिस्कवरी की थी, अ, रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की डिस्कवरी की थी। तो यहाँ पे प्रोकैरियोटिक सेल्स के बारे में फटाफट से हम लोग देख लेते हैं। It is represented by bacteria, blue green algae, mycoplasma and PPLO. PPLO is what? Pleuropneumonic like organism, pleuropneumonia like organism. Uh, smaller and multiply more rapidly than eukaryotic cells. अब थोड़ा सा इसके बीच में, uh, डिस्कशन कंपैरिजन होगा यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स में क्या डिफरेंस है बेसिक। तो फोर शेप्स के, अलग-अलग शेप्स के बैक्टीरियाज होते हैं। बैसिलस जो रॉड लाइक होते हैं, कोकस जो स्फेरिकल होते हैं, विब्रियो जो कॉमा शेप्ड होते हैं, स्पाइरलम जो स्पाइरल होते हैं, and there is presence of many small circular extra chromosomal and self replicating DNA, जिसे हम प्लाज्मिड भी बोलते हैं। बहुत ही ज्यादा यूनिक कैरेक्टरिस्टिक you prokaryotes में पाया जाता है about plasma in the bacterial cell of course. Plasmid provide करता है unique characteristic to the bacteria. कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनल्स यहाँ पर नहीं प्रेजेंट होती, सारे के सारे सेल ऑर्गेनल्स फ्रीली साइटोप्लाज्म में स्विम कर रहे होते हैं। A specialized differentiated form of cell membrane जिसे हम मीसोसोम भी बोलते हैं वो भी प्रेजेंट होते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स के अंदर। ये एक ओवरव्यू हो गया। यहाँ पर देख लो प्रोकैरियोटिक सेल में फ्लैजेला प्रेजेंट होती है, पिलाई होता है, ठीक है। पिलाई बेसिकली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब बैक्टीरिया की होती है तो उसमें पिलाई का यूज आता है। Flagella of course for locomotion it will be used. Plasmid अभी आप लोगों ने पढ़ा कि ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है जो सेल्फ रेप्लिकेट कर सकता है। कैप्सूल एक तरह, एक तरह का ना कोटिंग होती है इसके सेल के मेम्ब्रेन में, कैप्सूल से वो कवर्ड रहता है, बहुत ही ज्यादा इररेजिस्टिबल मटेरियल से बना हुआ होता है। Cell, plasma membrane, ribosome, cell wall, cytoplasm, nucleoid, ठीक है, यहाँ न्यूक्लियस तो लिखा नहीं है, न्यूक्लियोइड लिखा हुआ है। तो यहाँ पे फ्रीली साइटो डीएनए मटेरियल जो है, क्रोमेटिन मटेरियल जो है वो स्विम करता है साइटोप्लाज्म के अंदर। Difference between prokaryotic and eukaryotic और सेल्स के बीच का डिफरेंस देख लो। मेम्ब्रेन इनक्लोज न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगी यूकैरियोट्स में, न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होगा यूकैरियोट्स में, माइटोकॉन्ड्रियन एंड एवरीथिंग, जबकि यहाँ पर कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड चीजें नहीं प्रेजेंट होंगी। सेल मेम्ब्रेन दोनों में होगा, सेल वॉल इसमें होगा और कुछ यूकैरियोट्स में भी सेल वॉल होते हैं। फ्लैजेलम इसमें होगा जो वहां पर नहीं है। Capsule in prokaryotes, in some prokaryotes it is present while in, uh, eukaryotes it is absent. Nucleoid यहाँ पर होता है जबकि वहाँ पे न्यूक्लियोलस प्रेजेंट होता है। राइबोसोम्स दोनों में ही होते हैं। राइबोसोम्स बेसिकली प्रोटीन बनाने के लिए यूज किए जाते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में हम लोग देख लेते हैं जल्दी से। uh, अब आ जाते हैं यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स के सेल्स के बारे में। अब हम लोगों ने प्रोकैरियोटिक सेल्स देख लिया, यूकैरियोटिक सेल देख लेते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिसे हम सेल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं या साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, ये एक्चुअल में सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन होता है सेल का, which is composed of lipid bilayer and proteins. तो बेसिकली किस चीज से बना हुआ है? प्रोटीन एंड लिपिड से। प्रोटीन की लेयर बीच में होती है और दोनों साइड में लिपिड की लेयर होती है, इसीलिए दो लेयर्स होने की वजह से यहाँ पे बाईलेयर लिखा हुआ है। The plasma membrane is present both in plant and animal cells, which functions as a selectively permeable uh, membrane by permitting the uh, entry of selective material in and out of the cell according to the requirement. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होती है? Plasma membrane basically selectively permeable membrane होती है। कुछ ही सब्सटेंसेस को ये अलाउ करती है to enter into the cell और कुछ ही सब्सटेंसेस को ये अलाउ करती है to go out of the cell. Not all the substances are permitted, right?
ओके, चलो आगे चलते हैं। एनिमल सेल में cell membrane functions by providing shape and protecting the inner content of the cell. Based on the structure of the plasma membrane it is regarded as a fluid mosaic model. तो यहाँ पर जब भी आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा मॉडल प्रपोज किया गया था to explain the plasma membrane structure, तो आप लोग लिखोगे फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है ना कि लिपिड की बाई लेयर में प्रेजेंट होती है प्रोटीन, तो यही चीज है। अब इसमें पोलर हेड और हाइड्रोफिलिक टेल्स, हाइड्रोफोबिक टेल्स दो चीजें प्रेजेंट होती हैं लिपिड के, आ, मतलब इस फ्लूइड मोज़ेक मॉडल में। तो हाइड्रोफोबिक टेल जो है, एक सेकेंड, हाइड्रो मैं लिख के बता देती हूँ, हाइड्रोफोबिक टेल, हाइड्रोफोबिक, फोबिक यानी कि that is afraid of water. Hydrophobic tail is towards the inner side, towards inner side, whereas polar head जो इसमें होती है, पोलर हेड कहाँ होती है, towards outside of the cell membrane, ठीक है, outside of the cell membrane, right. अब ह्यूमन की आरबीसी में 52% प्रोटीन और 48% लिपिड पाया जाता है, ये एक एक्स्ट्रा नॉलेज है। आरबीसी 50, 52% प्रोटीन, हाँ प्रोटीन एंड 48% लिपिड, राइट। ऐसे ही कॉम्पोजिशन अलग-अलग सेल में अलग-अलग हो सकती है, थोड़ी बहुत डिफर कर सकती है, बस आ, ये है कि मोस्टली ये लिपिड और प्रोटीन का ही बना होता है, तो इतना ही आपको याद रखना है। ये देख लो, बहुत ही बढ़िया सा फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है। यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रोटीन के चैनल्स प्रेजेंट हैं, कोलेस्ट्रॉल की ये छोटी-छोटी बीड्स है, ग्लाइकोलिपिड प्रेजेंट होता है यहाँ पे, ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन, ये मॉडिफिकेशन है प्रोटीन और लिपिड का जो सेल मेम्ब्रेन में पाया जाता है, राइट। ये एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड है और ये अंदर साइटोप्लाज्म है, यानी कि सेल के अंदर की चीजें यहाँ पर है, सेल के बाहर की चीजें यहाँ पर है। तो सेल के बाहर में मैंने आपको बताया था कि हाइड्रोफोबिक टेल्स जो होंगी वो टुवर्ड्स इनसाइड होंगी, है ना। कहाँ गया देखो, हाइड्रोफोबिक टेल्स जो है वो टुवर्ड्स टुवर्ड्स इनसाइड है और हाइड्रोफिलिक टेल्स जो होंगी वो टुवर्ड्स आउटसाइड होंगी। और आउटसाइड क्या होते हैं, उसके अलावा पोलर हेड्स प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो यहाँ पर कहाँ पे है पोलर हेड्स, ग्लाइकोप्रोटीन के ही फॉर्म में है, राइट। तो यहाँ पे देखो अल्फा हेलिक्स है प्रोटीन का, surface protein, filaments of cytoskeleton, integral protein ये इस तरीके से यहाँ पे प्रेजेंट होता है। पेरिफेरल प्रोटीन, पेरिफेरी यानी कि किनारे में, तो ये साइटो, इनसाइड यानी कि साइटोप्लाज्म के साइड में यहाँ पे छोटा सा पेरिफेरल प्रोटीन भी यहाँ पे प्रेजेंट होगा। तो इस तरीके का ये फ्लूइड मोज़ेक मॉडल का स्ट्रक्चर होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। साइटोप्लाज्म देख लेते हैं फटाफट से। It is present both in plant and animal cell. These are jelly like substances found between the cell membrane and nucleus. Cell के अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट है और सेल जो है वो आउटर साइड से आउटर कवरिंग जो है उसकी, उसकी सेल मेम्ब्रेन की है, तो उन दोनों के बीच का जो स्पेस होता है सेल के अंदर that is cytoplasm. They are mainly composed of water, organic and inorganic compound. It is one of the most essential component of the cell where all the cell organelles are embedded, है ना। तो यहाँ पे ही सारे के सारे सेल ऑर्गेनल्स एम्बेडेड होते हैं फ्रीली। वो, अ, प्रोकैरियोट्स में तो फ्रीली फ्लोट करते हैं बिकॉज उनके पास कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होती सेल, सेल ऑर्गेनल के पास, पर यहाँ पर एम्बेडेड होते हैं। It contains enzyme mainly responsible for controlling all the metabolic activities taking place in the cell and it is a site for most of the chemical reactions within a cell. आप लोगों को पता ही होगा रेस्पिरेशन का जो प्रोसेस होता है, पहला प्रोसेस वो साइटोप्लाज्म के ही अंदर होता है, है ना। तो ये हो गया। उसके बाद एक सेकेंड, हम्म, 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 सारी चीजें तो हो गई इसके पहले की। और फिर हाँ, एक और चीज यहाँ पर जो लिखा हुआ है fluid mosaic model, fluid mosaic model दिया किसने था? Singer and Nicolson. Singer and Nicolson. जो भी एक्स्ट्रा चीजें, एक्स्ट्रा पॉइंट्स मैं आप लोगों को बता रही हूँ, प्लीज उसको याद रख लेना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं न्यूक्लियस पे। न्यूक्लियस क्या है? It is a double membraned cell organelle. आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि कौन सा सेल ऑर्गेनल डबल मेम्ब्रेन्ड होगा, कौन सा सेल ऑर्गेनल ट्रिप, अ, सिंगल मेम्ब्रेनस होगा, ठीक है। So, uh, it, it is found in all eukaryotic cells, क्योंकि प्रोकैरियोट्स में तो न्यूक्लियस होता ही नहीं है, वहां पे न्यूक्लियर, न्यूक्लियोइड है। फ्रीली, uh, डीएनए के जो स्ट्रैंड्स हैं वो फ्रीली फ्लोट कर रहे हैं। So it is the largest organelle which functions as the control center of the cellular activities. और ये स्टोर हाउस होते हैं of the cells DNA. Cell के अंदर जो डीएनए प्रेजेंट होगी वो कहाँ पर होगी? न्यूक्लियस के अंदर होगी। बेसिक जो केमिकल, अ, कंट्रोलिंग होता है, कंट्रोल सेंटर होता है, वो न्यूक्लियस होता है। जैसे हमारी बॉडी का control centre is our brain, वैसे ही हर एक सेल का control centre is the nucleus. By structure nucleus एक dark round surrounded by a nuclear membrane जैसा स्ट्रक्चर है।
और वो मेम्ब्रेन पोरस होती है लाइक अ सेल मेम्ब्रेन और फॉर्म करती है एक wall between the cytoplasm and nucleus. Nucleus के अंदर की जो फ्लूइड होती है उसे कहते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। सेल के अंदर की जो फ्लूइड होती है न्यूक्लियस को हटाने के बाद उस, उस फ्लूइड को कहते हैं साइटोप्लाज्म, और दोनों को मिलाकर पूरे सेल का जो फ्लूइडी स्ट्रक्चर, फ्लूइडी कंटेंट होता है that is known as protoplasm. Within the nucleus there are tiny spherical bodies called the nucleolus. It is also carry, it also carries another essential structure called chromosomes. ठीक है, chromosomes in the form of chromatin fibers. Chromosomes are thin and thread-like structure that carry another important structure called gene. Genes are a heredity unit in your organism, that is, it helps in the inheritance of trait from one generation to another generation. Very easy, है ना? Hence the nucleus control the characters and functions the cell in our, uh, in our body. Primary function क्या होता है न्यूक्लियस का? To monitor cellular activities including metabolism and growth by making use of DNA's genetic information. अब जेनेटिक इंफॉर्मेशन को यूज करके प्रोटीन बनती है, उसी के बेसिस पर क्या होता है, मेटाबॉलिज्म और बाकी की सेलुलर एक्टिविटीज परफॉर्म की जाती है। Nuclei, nucleoli in the nucleus are responsible for the synthesis of protein and RNA. और प्रोसेस क्या होता है? Transcription and translation, of course वो आप लोग अगले आ, साल पढ़ोगे क्लास ट्वेल्थ में जाने के बाद। न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर देख लो, थोड़ा सा लाइट हो गया होगा इसका colour because of extra lighting यहाँ पे, तो आपको I hope समझ में आ रहा होगा, नहीं तो पीडीएफ तो मिल ही जाएगी, तो उसमें आप देख लेना। तो ये न्यूक्लियस का स्ट्रक्चर है, बाहर देख रहे हो छोटे छोटे पोर्स है, न्यूक्लियर पोर, न्यूक्लियर एनवेलप है जिसे हम न्यूक्लियो न्यूक्लियर एनवेलप या फिर आ, क्या बोलते हैं यार, आ, एक सेकेंड, अरे उसकी जो न्यूक्लियस की लेयर होती है, न्यूक्लियस की लेयर अंदर में न्यूक्लियोप्लाज्म प्रेजेंट होगा। यस, सो न्यूक्लियोलस अंदर में प्रेजेंट होंगे और यहाँ पे एक्स्ट्रा, यहाँ पे जो ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हो, this is chromosomes, chromatin fibres के फॉर्म में, ये क्रिस सिस्टर्ने है न्यूक्लियस का, ठीक है, डबल मेम्ब्रेनस है तो अंदर की लेयर में सिस्टर्नेस प्रेजेंट है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम देख लो, साइड में आप लोगों को डायग्राम भी दिख रहा होगा यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। ये एक नेटवर्क होता है मेम्ब्रेनस कनाल का, which is filled with a fluid. There are transport system of the cell involved in transporting material throughout the cell. There are two different types of endoplasmic reticulum. आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है दो अलग-अलग तरह के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं। एक होता है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एक होता है rough endoplasmic reticulum. Rough endoplasmic reticulum के सरफेस में छोटे-छोटे राइबोसोम के बीच होते हैं, that is why it appears as rough, इसीलिए उसे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोला जाता है। तो वो राइबोसोम्स क्या करते हैं, ऑफ कोर्स प्रोटीन बनाने का काम करते हैं। तो Rough endoplasmic, uh, reticulum is involved in making proteins और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम स्मूथ इसलिए है क्योंकि उसके सरफेस में लिपिड की लेयर होती है, तो लिपिड की सिंथेसिस के लिए smooth endoplasmic reticulum is responsible. तो यहाँ पे rough endoplasmic reticulum, uh, is composed of cisternae, tubules, vesicles which are found throughout the cell and are involved with protein manufacture because of, because of RNA. Sorry, RNA नहीं, सॉरी, राइबोसोम्स। अभी मैंने राइबोसोम्स ही बोला ना, आरएनए तो नहीं बोला। क्यों ये रफ, uh, अपीयर होते हैं? Because of ribosomes. राइबोसोम्स क्या होते हैं अभी मैं आपको बताऊंगी। Smooth endoplasmic reticulum, they are storage organelle associated with the production of lipid. ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ लिपिड ध्यान से देखो, स्टेरॉइड्स और also responsible for detoxifying the cell. तो ये भी आपके एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि कौन सा सेल ऑर्गेनेल है जो डिटॉक्सिफिकेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। So will, you will write S E R, smooth endoplasmic reticulum. यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसका पूरा स्ट्रक्चर। ये जो छोटे-छोटे रेड कलर के बीट्स आपको दिख रहे हैं, दीज आर द राइबोसोम्स। देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है। और ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। वेयर एज यहाँ पर देखोगे तो ये बहुत ज्यादा स्मूथ दिख रहा है, तो ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। आपको पता है लिपिड बहुत ही ज्यादा स्मूथ, अ, सब्सटेंस होती है ना, तो वो अगर किसी भी लेयर में होगी तो वो उसको स्मूथ बना देगी। तो that is why it is involved in lipid synthesis. और ये rough endoplasmic, uh, reticulum is involved in, uh, protein synthesis, protein manufacturing. चलिए आगे चलते हैं हम माइटोकॉन्ड्रिया पे। It is also known as a power house of the cell. Very easy, बचपन से ही सुनते आ रहे हो mitochondria is also known as a power house of the cell. जीवन में कभी भी कुछ भी भूल जाओ पर ये तो आप लोग नहीं भूलोगे, है ना। As they produce energy rich molecule for the cell. क्यों बोला जाता है पावर हाउस? ताकि वो, क्योंकि वो एनर्जी रिच मॉलिक्यूल को सेल में मैन्युफैक्चर करते हैं। जब रेस्पिरेशन होती है ना, तो पहला पार्ट तो, अ, रेस्पिरेशन का जो ग्लाइकोलिसिस वाला पार्ट है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होके पायरुवेट बनाना, वो प्रोसेस तो सेल के, सेल के अंदर साइटोप्लाज्म में होता है। लेकिन उसके बाद का जो प्रोसेस है जहां पर एनर्जी की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, एनर्जी प्रोड्यूस हो रहा है, वो वाला प्रोसेस माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन में होता है। दैट इज वाई माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell बोला जाता है। बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बोला जाता है, बोला जाता है, क्यों बोला जाता है अब समझ में आ गया होगा। The mitochondrial genome is inherited maternally in several organism. ये एक तरह का डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर होता है, सॉसेज शेप का ऑर्गेनल होता है, लगभग सारे ही यूकैरियोटिक सेल्स में प्रेजेंट होता है। The double membrane divided its lumen into two distinct aqueous compartment. Inner compartment को हम मैट्रिक्स बोलते हैं जो फोल्डेड होते हैं बहुत सारे क्रिस्टे में, whereas outer membrane को it forms a continuous boundary with the cytoplasm और ये यूजुअली वेरी करते हैं अपने साइज में और ये या तो राउंड या तो ओवल शेप में पाए जाते हैं।
समझ में आ गया बच्चों? आई होप समझ में आ ही गया होगा। बाकी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स है तो मैं देखती हूँ, वो भी मैं आप लोगों को समझा दूँगी। मैट्रिक्स हो गया एंड एवरीथिंग, ठीक है। Cristae and the inner membrane is studied with numerous spherical knob like protuberance called elementary particles. हाँ ये भी है, एलिमेंट्री पार्टिकल्स या एफ वन पार्टिकल्स या फिर ऑक्सीजोम्स हम जिसे बोलते हैं, वो प्रेजेंट होता है कहाँ पर? क्रिस्टे में, ठीक है। और उसके इनर मेम्ब्रेन में छोटे-छोटे बीड लाइक पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? एफ वन पार्टिकल्स बोलते हैं, एफ वन पार्टिकल्स या ऑक्सीसोम्स। ओके, और कोई एक्स्ट्रा पॉइंट है तो मैं बता देती हूँ आप लोगों को। हम्म, The enzyme and electron carrier for formation of ATP are present only in the inner membrane. Inner membrane में ही एटीपी बनाने के लिए जो एंजाइम्स होती है और जो इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया के ही इनर मेम्ब्रेन में पाए जाते हैं। तो मैं जैसे जैसे बोल रही हूँ वैसे वैसे आप अपने एनसीईआरटी के साइड में लिख लो। देखो मैंने भी लिख रखा है सारी चीजें ना, मैं जहाँ पे से भी मुझको ज्ञान मिलता है मैं वो सारी चीजें लिख लिया करती हूँ, ठीक है। देखो कई सारी, कई सारे ही पेजेस मेरे एकदम हमेशा फिल रहते हैं, कोई भी बिल्कुल भी जगह नहीं होती, इसको छोटी सी जगह भी नहीं होती कि एक्स्ट्रा कुछ लिख सकूँ, ठीक है। तो सारी चीजें मैंने लिख रखी है, आप लोगों को भी लिखवा रही हूँ, नहीं लिखवा रही हूँ पा रही हूँ तो फिर बोल रही हूँ तो उसी को आप लोग लिख लो। Mitochondria as a site of aerobic respiration, देखो अभी यहाँ पे लिखा हुआ भी है और मैंने बताया भी। It produces energy in the form of ATP and helps in the transformation of the molecule. तो ये एटीपी के लिए जो एंजाइम्स रिक्वायर्ड होती है वो एंजाइम्स, एंजाइम्स कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं? इनर मेम्ब्रेन में, इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। फॉर इंस्टेंस ग्लूकोज कन्वर्ट होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट यानी एटीपी में, एटीपी मॉलिक्यूल में। तो माइटोकॉन्ड्रिया के पास अपना खुद का एक सर्कुलर डीएनए, आरएनए मॉलिक्यूल और राइबोसोम होता है and a few other molecule जो हेल्प करते हैं प्रोटीन के सिंथेसिस में। तो ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया। यहाँ पे आप लोग इसका स्ट्रक्चर देख सकते हो। इसके पास देखो खुद का डीएनए है, इसके अंदर जो मैट्रिक्स है उस मैट्रिक्स के और बाउंड्री के बीच में स्पेस है, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस जिसे बोलते हैं। इसके पास खुद का राइबोसोम होता है। आउटर मेम्ब्रेन देखो ये इसकी ऐसी है, क्रिस्टे जो इनर फोल्डिंग होती है, इनर मेम्ब्रेन की folding, that is known as cristae. Inner membrane यहीं पे छोटे-छोटे बीड्स प्रेजेंट होते हैं, that is known as F one particles और ऑक्सीजोम्स, ठीक है, या फिर एलिमेंट्री पार्टिकल्स। अगला चलते हैं प्लास्टिड में, बहुत ही प्यारा सेल ऑर्गेनेल है, रंगीला सेल ऑर्गेनल है। It is double membranous cell organelle which are found in the cell of plant and algae. Plants में ही मोस्टली पाए जाते हैं क्योंकि इसके जो तीन अलग-अलग टाइप्स हैं, क्लोरोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट एंड ल्यूकोप्लास्ट। तो क्लोरोप्लास्ट का तो आपको फंक्शन पता ही है कि क्या होता है, जब तक प्लांट में प्रेजेंट नहीं होंगे प्लास्टिड तो फोटोसिंथेसिस ही नहीं हो पाएगी। Plastids are responsible for manufacturing and storing of food. These often contain pigments. कौन-कौन से पिगमेंट्स? देखो, क्लोरोफिल पिगमेंट, ठीक है, ज़ैंथोफिल पिगमेंट, फिर कैरोटीन, है ना, ये सारे पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं प्लास्टिड में, that are used in photosynthesis और different type of pigment that can change the colour of the cell. तो ये जो आप फ्लावर का अलग-अलग प्यारा प्यारा कलर देखते हो, अलग-अलग डिफरेंट कलर्स में फ्लावर्स और उसके बर्ड्स और पॉलन ग्रेन्स, ये सारी चीजें जहां जहां पर भी आपको कलर दिखाई दे रहा है प्लांट में, वहां पर क्रोमोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। There are different types of plastids with their specialised functions. Among them a few mainly, uh, mainly classified based on the presence and absence of the biological pigment और उसकी स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट पे वो अलग-अलग तरीके से कैटेगराइज्ड हैं। क्लोरोप्लास्ट जो पहला त-, हर, अ, फर्स्ट टाइप का जो, अ, प्लास्टिड होता है, it is double membrane bound organelle, usually vary करते हैं शेप में from disc shape to spherical, discoid, oval and ribbon. Present होते हैं मीसोफिल सेल्स में। कहाँ पर? मीसोफिल सेल्स, जहाँ पे फोटोसिंथेसिस होती है ऑफ द लीव्स, एंड वहां पे क्लोरोप्लास्ट स्टोर्ड होते हैं और अदर कैरोटेनॉइड पिगमेंट्स भी स्टोर्ड होते हैं। ये पिगमेंट्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं लाइट एनर्जी को ट्रैप करने के लिए ताकि फोटोसिंथेसिस हो सके। इनर मेम्ब्रेन इनक्लोज होता है एक स्पेस में जिसे हम स्ट्रोमा बोलते हैं। फ्लैटन डिस्क लाइक शेप का, अ, क्लोरोफिल कंटेनिंग स्ट्रक्चर होता है जिसे थैलाकॉइड बोला जाता है। It is arrange in stack manner in a pile of coins. जैसे कॉइन्स को एक पाइल में रखते हैं वैसे थैलाकॉइड्स को ही हम अरेंज कर सकते हैं। हर एक पाइल को कहते हैं ग्रैनम, ठीक है। And the thylakoids of different grana are connected by flat membranous tubule जिसे स्ट्रोमल लैमेली बोला जाता है। ये पूरा, अ, क्लोरोप्लास्ट का ही स्ट्रक्चर है, ठीक है। देखो यहाँ पे इस डायग्राम में, इस पिक्चर में आप देख सकते हो, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये पूरा, अ, जो ओवल शेप का आपको दिख रहा है, दिस इज क्लोरोप्लास्ट। इसको अगर ऐसे कट करके अंदर की तरफ देखा जाए तो यहाँ पे देखोगे कि दो मेम्ब्रेन है, डबल मेम्ब्रेनस होती है, आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन। उसके अंदर स्ट्रोमा प्रेजेंट होता है जो पूरा फ्लूइडी स्ट्रक्चर है। स्ट्रोमा के अंदर छो-, उसको कनेक्ट करने वाले कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसे स्ट्रोमा लेमेली बोला जाता है। इंटर मेम्ब्रेन स्पेस, जो दो अलग-अलग मेम्ब्रेन के बीच की स्पेस होगी, that will be known as intermembranous space. फिर यहाँ पे आप देखोगे थैलाकॉइड, ठीक है, ऐसा स्टैक की तरह जो स्ट्रक्चर है, दिस इज थैलाकोइड। अब थैलाकोइड जो है वो पाइल ऑफ, uh, कॉइन्स की तरह अरेंज होता है, ये दिख रहा है आप लोगों को, ऐसे करके अरेंज होता है, जिसे हम बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं ग्राना, ठीक है। अब एक पाइल को ग्रैनम बोलेंगे सिंगुलर, और बहुत सारे पाइल्स को ग्राना बोलेंगे, है ना। तो ये सारी चीजें हो गई, समझ में आ गया क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर पूरा अच्छे तरीके से। अब आ जाते हैं क्रोमोप्लास्ट में। क्रोमोप्लास्ट में फैट सोल्यूबल कैरोटिनॉइड पिगमेंट होते हैं, जैसे कि ज़ैंथोफिल, कैरोटीन एटसेट्रा। ये प्रोवाइड करते हैं प्लांट को कैरेक्टरिस्टिक कलर, येलो, ऑरेंज और रेड कलर्स, ठीक है। और इन्हीं कलर्स से पेटल्स में, फ्लावर के पेटल्स में कलर्स आते हैं, है ना। ल्यूकोप्लास्ट कलरलेस प्लास्टिड होते हैं जो मेनली न्यूट्रिएंट या स्टार्च के स्टोरेज के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। अमाइलोप्लास्ट, इसमें भी कैटेगरीज है, ल्यूकोप्लास्ट में भी कैटेगरीज है। अमाइलोप्लास्ट, अ, स्टार्च को स्टोर करती है, ये ल्यूरोप्लास्ट प्रोटीन स्टोर करते हैं, और एलायोप्लास्ट लिपिड को या फिर ऑयल एंड फैट्स को स्टोर करते हैं। तो ल्यूकोप्लास्ट के तीन अलग-अलग, अ, कैटेगरीज हो, हो गए। बेसिक कैटेगरी कहाँ से शुरू हुई? प्लास्टिड से। प्लास्टिड एक तरह का सेल ऑर्गेनल है। प्लास्टिड तीन टाइप का होता है। प्लास्टिड कितने टाइप का है? तीन टाइप का। पहला क्लोरोप्लास्ट, दूसरा क्रोमोप्लास्ट, तीसरा ल्यूकोप्लास्ट। अब ल्यूकोप्लास्ट भी तीन तरह का होता है, कौन कौन सा? एल्यूरोप्लास्ट, एमाइलोप्लास्ट और एलायोप्लास्ट, ठीक है। चलो आगे चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनल के तरफ, दैट इज राइबोसोम। ये मेम्ब्रेन बाउंड और बहुत ही इंपॉर्टेंट साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल होते हैं जो कहाँ पे मिलते हैं? It is found in close association with the endoplasmic reticulum. कौन सा वाला? आर ई आर, ठीक है, आर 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 नहीं, R E R, rough endoplasmic reticulum. Ribosomes are found in the form of tiny particles in large number of cells and are mainly composed of two-thirds of the RNA. किससे बना हुआ होता है? आरएनए से बना होता है और प्रोटीन से बना हुआ है। 1/3 प्रोटीन और 2/3 आरएनए से बना होता है। They are named as 70S जो कि प्रोकैरियोट्स में पाए जाते हैं और 80S जो कि यूकैरियोट्स में पाए जाते हैं। तो S जो है it refers to the density and size known as Sydberg's unit. Both 70S और 80S ribosomes are composed of two subunits. Fine? हाँ जी, तो दो अलग-अलग सब यूनिट्स इसके हो गए, सारी चीजें तो क्लियर कर दी मैंने। हाँ चलो सब कुछ हो गया। राइबोसोम्स या तो इंकम्पास्ड होंगे विद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर फ्रीली वो सेल के साइटोप्लाज्म में पाए जाएँगे।
राइबोसोमल आरएनए और राइबोसोमल प्रोटीन जो है ये दो कंपोनेंट होते हैं जो टुगेदर साथ में मिलकर राइबोसोम्स बनाते हैं। अभी आप लोगों ने पढ़ा टू थर्ड जो है वो आरएनए का बना होता है, वन थर्ड प्रोटीन का बना होता है। प्राइमरी फंक्शन राइबोसोम का है including protein synthesis in all living organism that ensure the survival of the cell. Protein नहीं बनेगी तो सेल का सर्वाइवल कैसे हो पाएगा? प्रोटीन ही तो सारी चीजें, सारा इंफॉर्मेशन कैरी करके चल रही है, है ना। इंफॉर्मेशन नहीं कैरी कर रही है, बेसिकली इंफॉर्मेशन तो जीन्स कैरी कर रहे हैं, पर जीन्स प्रोटीन बनाने के लिए हेल्प किए जाते हैं। तो प्रोटीन उस कैरेक्टर को, उस इंफॉर्मेशन को पास ऑन करेगी, तो वही प्रोटीन उस पर्सन के सेल में अगर होगा तो वो उस कैरेक्टर को एक्सप्रेस करेगा, ठीक है। चलो, तो ये राइबोसोम का आपका स्ट्रक्चर है। एक सेकेंड, हाँ, तो देखो यहाँ पे छोटे छोटे बीट्स जो यहाँ पे फ्रीली आपको दिख रहे हैं साइटोप्लाज्म में, यही है राइबोसोम्स। ये पूरा तो सेल हो गया, सेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस है, सेल मेम्ब्रेन है, ये छोटे छोटे बीट्स जो आपको दिख रहे हैं ये राइबोसोम्स है। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो रफ रफनेस प्रोवाइड करते हैं छोटे छोटे beads, tiny grain like particles, they are also ribosomes. आ जाते बच्चों हम लोग गोल्जी एपरेटस पे। गोल्जी एपरेटस बहुत ही प्यारा काम करता है, जैसे हम गिफ्ट लेकर आते हैं लोगों के लिए, ठीक है, या फिर हमने घर में ही कुछ बनाया, किसी के लिए कुछ गिफ्ट हम बना रहे हैं, ठीक है, बनाने के बाद उसकी जो पैकेजिंग होती है ना, ये काम होता है गोल्जी एपरेटस का। तो जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने जो भी काम किया होता है, जो भी प्रोडक्ट्स बाकी सेल्स ने भी बनाए होते हैं, उन सारे, अ, सेल्स को ना ये पैकिंग करता है, पैकेजिंग का काम करता है। तो Golgi apparatus is also termed as Golgi complex, और ये मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल होती है, मोस्टली कंपोज्ड होते हैं फ्लैटेंड स्टैक्ड पाउचेस की तरह, जिसे हम सिस्टर्ने बोलते हैं। याद रखना सिस्टर्ने गोल्जी एपरेटस में होता है और क्रिस्टे जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया और सिस्टर्ने, याद रखना है आप लोगों को सबका नाम, कंफ्यूज नहीं करना, वो गोल्जी एपरेटस में होता है। The cell organelle is primarily responsible for transporting, modifying and packaging of po-, proteins and lipids to targeted destinations. अलग-अलग डेस्टिनेशंस में प्रोटीन और लिपिड की जो सिंथेसिस हुई हुई है वो पैकेजिंग और ट्रांसपोर्टेशन का काम करेगा Golgi apparatus. It is found within the cytoplasm of the cell and is present in both plant and animal cell. दोनों ही प्लांट और एनिमल सेल्स में प्रेजेंट होते हैं। उसके अलावा कोई इंपॉर्टेंट चीज, हाँ, यहाँ पे ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड की भी सिंथेसिस होती है। कहाँ पर? गोल्जी एपरेटस में। ओके, हाँ, it is the site of, site of synthesis of glycolipid and glycoprotein. लिख लेना बच्चों, ठीक है। चलो आगे चले, यहाँ पे फिगर भी देख लो आप लोग। फिगर में भी आप लोगों को दिख रहा होगा कि, अ, ये इसका सिस फेज है, ये ट्रांस फेज है। केमिस्ट्री में पढ़ा ना सिस एंड ट्रांस, वैसे यहाँ पर भी है। इनकमिंग ट्रांसपोर्ट वेसिकल ल्यूमेन अंदर प्रेजेंट होते हैं, secretory vesicle, trans phase, newly formed vesicle. तो वेसिकल्स बनते चले जाते हैं और वहाँ पे पैकेजिंग इस तरह से होती चली जाती है प्रोटीन्स एंड लिपिड्स की। आगे चलते हैं बच्चों माइक्रोबॉडीज में। माइक्रोबॉडीज क्या है? ये membrane bound minute vascular, uh, vesicular organelle है that is found in both plant and animal cells. They contain various enzymes and proteins and can be visualized only under electron microscope, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टाइनी स्ट्रक्चर इनका होता है माइक्रोबॉडीज का। फाइन, और इनमें बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। फाइन, चलो ऐसा बहुत ही सिंपल सा इनका स्ट्रक्चर भी होता है माइक्रोबॉडीज का। आगे चलते हैं साइटोस्केलेटन पे। साइटोस्केलेटन क्या है भाई, जरा हम भी तो देखें। तो cytoskeleton is a continuous network of filamentous proteinaceous structure जो थ्रू आउट साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में भी प्रेजेंट होता है, मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में भी प्रेजेंट होता है, हर एक लिविंग सेल्स में ये प्रेजेंट होते हैं, है ना। हाँ जी। फिर नोटेबली इन द यूकैरियोट्स ये प्रेजेंट होते हैं। मैट्रिक्स इनके अंदर का जो फ्लूइड uh, सब्सटेंस है वो कंपोज होता है अलग-अलग प्रोटीन से दैट कैन डिवाइड रैपिडली या डिसअसेंबल हो सकता है depending on the requirement of the cell. Primary function होता है शेप और मैकेनिकल सपोर्ट रेजिस्टेंस प्रोवाइड करना सेल को अगेंस्ट डिफॉर्मेशन। कॉन्ट्रेक्टाइल नेचर होता है फिलामेंट का that helps in motility during cytokinesis. Cytokinesis means division of the cell, cell division के टाइम पर। सीलिया और फ्लैजेला का क्या काम है भाई? सीलिया और फ्लैजेला तो सुना सुना सा स्ट्रक्चर लग रहा है। पहले तो हम लोगों ने यूनिसेलुलर, अ, ऑर्गेनिजम्स में सीलिया और फ्लैजेला का नाम सुना था as a organ for locomotion, right? पर यहाँ पे भी प्रेजेंट होता है और क्या काम करता है? It is a hair like projection, small structure होता है that is present outside the cell wall और it works like oars to either move the cell और the extra cellular fluid. Hair like projections होते हैं और बेसिकली लोकोमोशन मूवमेंट के लिए इसको भी यूज किया जाता है। फ्लैजेला थोड़ा सा बड़ा होता है शेप में and is responsible for the cell movement. The eukaryotic flagellum structurally different differ from prokaryotic counterpart.
कोर जो है सीलिया का वो कंपोज्ड होता है किस चीज से? पहले तो उसको बोलते हैं एक्सोनीमा, और वो 9 pairs of gradually arrange peripheral microtubules और सेट ऑफ सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स से वो कंटेन मतलब कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, running parallel to the axis. आपके, अ, ये बुक में भी इसका स्ट्रक्चर बना हुआ है, इंटरनल स्ट्रक्चर बना हुआ है इसका सीलिया और फ्लैजिला का। तो किस तरीके का देखो यहाँ पर मैं दिखा देती हूँ, ये वाला स्ट्रक्चर दिख रहा है, थोड़ा सा ऐसे कर लेती हूँ, ऐसे कर लेती हूँ, अब दिख रहा होगा ये वाला स्ट्रक्चर। देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स है, इंटरडाउटलेट ब्रिज है, central microtubule, radial spoke, central sheath and everything, fine. तो यहाँ पे जो सेंट्रल ट्यूब्यूल है ये इंटरकनेक्टेड होंगे एक ब्रिज से और एम्बेडेड होंगे बाय अ सेंट्रल शीथ, जो यहाँ पर लिखा हुआ भी है और दिया हुआ भी है, अ, इस फिगर में ध्यान से देखोगे तो दिख जाएगा। One of the peripheral microtubular pairs is also interconnected to the central sheet by a radial spoke. ठीक है, रेडियल स्पोक से ये कनेक्टेड होते हैं। Hence there is a total of 9 radial spokes. Cilia और फ्लैजेला इमर्ज करते हैं सेंट्रियोल जैसे स्ट्रक्चर्स से, जिसे हम बेसल बॉडीज भी बोलते हैं, है ना, बेसल बॉडीज भी बोलते हैं। और एक्सोनीम का सिम-, सिंपल सा आप 9+2 एरे का स्ट्रक्चर याद रखना, इतना अगर नहीं भी आए तो बस इतना भी अगर लिख लोगे तो एग्जामिनर समझ जाएगा कि आपको कुछ तो आता ही है इसके बारे में। सो देखो फ्लैजेला इस, इस टाइप का है और सीलिया इस टाइप के होते हैं। आगे चलते हैं सेंट्रोसोम एंड सेंट्रियोल्स में। सेंट्रोसोम एक तरह का ऑर्गेनल है जो दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर स्ट्रक्चर से बना हुआ है, जिसे हम सेंट्रियोल बोलते हैं। दोनों सेंट्रियोल को मिलाकर सेंट्रोसोम बन जाता है। एक एक सेंट्रियोल जो है वो कंपोज्ड होता है 9 equally space peripheral fibril of tubulin protein से, और फिब्रिल क्या है, एक तरह का ट्रिपलिंग इंटरलिंक्ड सेट होता है। कोर पार्ट जो है सेंट्रियोल का, it is known as hub, और ये प्रोटीनेशियस नेचर के होते हैं। The hub connects the peripheral fibrils via radial spoke, जो मेडअप होते हैं प्रोटीन से। सेंट्रियोल्स जो बेसल बॉडीज से निकल रहे हैं सीलिया और फ्लैजेला के, it gives rise to spindle fibre during cell division. Cell division पढ़ा है ना, स्पिंडल फाइबर प-, पढ़ा है। सेंट्रियोल से तो वो अराइज हो रहा था, और ये सिर्फ और सिर्फ एनिमल सेल्स में ही प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, प्लांट सेल में ये नहीं होते, ये भी याद रखना है आप लोगों को।
चलो, तो सेंट्रोसोम हो गया, सेंट्रियोल हो गया। अब हम लोग लास्ट देख लेते हैं वैक्यूल्स। आई थिंक ये लास्ट ही है वैक्यूल्स, इसके बाद शायद ही कोई सेल ऑर्गेनल बचा होगा। हाँ, ये लास्ट है। चलो, तो vacuoles are mostly defined as storage bubbles of irregular shapes which are found in cell. Storage bubbles plant cell में बहुत बड़े-बड़े वैक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, जबकि एनिमल सेल्स में बहुत छोटे-छोटे या कभी-कभी नहीं भी प्रेजेंट होते हैं। So these are fluid filled organelle enclosed by a membrane. ये भी मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है, सेल ऑर्गेनल है। It stores the food और a variety of nutrient that a cell might need to survive. Plant cell में जो बड़े-बड़े वैक्यूल्स होते हैं ना, वो इसीलिए होते हैं ताकि उसके अंदर बहुत सारा फूड का स्टोरेज हो सके। फोटोसिंथेसिस के बाद जो फूड बनी वो वैक्यूल्स में स्टोर्ड रहती है, ताकि जब भी रिक्वायरमेंट हो, जब भी नीड हो, तब वो उस फूड को यूटिलाइज कर सके। So in addition to this, uh, the it also stores waste products. Waste products evenly eventually throw out हो जाते हैं वैक्यूल के ही थ्रू। अब देखो, याद होगा आप लोगों को अमीबा का स्ट्रक्चर, अमीबा में भी वैक्यूल्स प्रेजेंट होते थे, फूड वैक्यूल उनमें होते थे, है ना। तो फूड वैक्यूल्स का काम क्या होता था, उसी में डाइजेशन करना फूड का, और वहीं पर वेस्ट जनरेट होती थी तो फूड वैक्यूल उसको थ्रो आउट कर देता था बॉडी के बाहर, अमीबा के बॉडी के बाहर। वैसा ही इसका भी फंक्शन होता है। Thus the rest of the cell is protected from contamination. तो वैक्यूल्स का बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है सेल के अंदर कि वो एक तो स्टोर भी कर रहा है फूड को, ऊपर से जितने भी मेटाबॉलिक वेस्ट जनरेट हो रहे हैं उसको भी वो थ्रो आउट कर रहा है, एक्सक्रीट आउट कर रहा है सेल के बाहर, ताकि सेल में कोई किसी भी तरह का कंटामिनेशन या इन्फेक्शन ना हो। एनिमल और प्लांट सेल अलग-अलग साइजेस के होते हैं और अलग-अलग नंबर्स भी होते हैं उन सेल्स के अंदर। Compare to animals, plant cell के पास बड़े-बड़े लार्जर वैक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। देखो यहाँ पर वैक्यूल्स का स्ट्रक्चर देखो, लाइटिक वैक्यूल, ये गोल्जी एपरेटस है, प्रोटीन स्टोरेज करने वाला वैक्यूल है, ठीक है। सेल वॉल हो गया, ये न्यूक्लियस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। तो दो अलग-अलग तरह के वैक्यूल आप देख सकते हैं। एक तो ये प्रोटीन को स्टोर करने वाला है और एक लाइटिक वैक्यूल है। लाइटिक यानी लाइसिस करने वाला वैक्यूल, मौका मिलते ही उसको वो थ्रो आउट कर देगा वेस्ट को। बाकी सारी चीजें तो मुझे लग रहा है सब कुछ हो ही गया है, कुछ तो बच-, बचा हुआ है नहीं। हम्म, हाँ, एक छोटी सी चीज बच गई है बच्चों, क्रोमोसोम के बारे में, है ना, वो न्यूक्लियस में ही आ रहा था, पर चलो ठीक है, मैं आप लोगों को ऐसे ही ओरली समझा देती हूँ। क्रोमोसोम्स में भी, क्रोमोसोम्स भी बहुत टाइप के पाए जाते हैं, है ना। एक होता है मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, जिसका सेंट्रोमियर जो मिडिल पार्ट होता है, जो, अ, बेसिकली, अ, सेल डिवीजन के टाइम रेगुलेट करता है सिस्टर क्रोमेटिड्स के सेपरेशन को, वो सेंट्रोमियर मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम में सबसे मिडिल में पाया जाएगा। सब मेटासेंट्रिक में एक साइड पे, अ, थोड़ा ज्यादा वो एक साइड पे चला जाता है, इस टाइप का लगभग होता है।
ये हो गया सब मेटासेंट्रिक। और जो बिल्कुल इक्वल होते हैं, बिल्कुल जो इक्वल होते हैं, है ना, ऐसे करके ये होते हैं मेटासेंट्रिक। दोनों पार्ट्स इक्वल है, इसमें एक पार्ट छोटा है एक पार्ट बड़ा है, और एक होता है टीलोसेंट्रिक, ऐसा कुछ होता है, ठीक है। यानी कि एक पोल में एक, एक लास्ट के जो छोर में प्रेजेंट होता है इसका सेंट्रियोल, टर्मिनल सेंट्रियोल होता है, इसे हम आई शेप का भी बोलते हैं। फाइन, और कुछ बच गया? आ, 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 नहीं। सेंट्रोमियर में आ, एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम काइनेटोकोर बोलते हैं। Kineto means what? Kineto basically nucleus के आ, मतलब डिवीजन को से रिलेटेड वर्ड है काइनेटो, ठीक है। तो काइनेटोकोर क्या करता है? रेगुलेट करता है सेल की डिवीजन। फाइन, सारी चीजें तो अब हो गई है बच्चों, अब तो कुछ बचा है नहीं आई गेस। कुछ भी बचा होगा अगर आपको लग रहा है कि कोई टॉपिक या कोई भी टर्म मैंने नहीं समझाया तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपको अगले सेशन में वो सारी चीज़ें अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दूँगी। बाकी लास्ट मोमेंट रिवीजन के लिए ये सेशन आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, तो इस सेशन को अगर पूरा देख लिया है और अच्छा लगा है देन गिव अ लाइक, और कहीं पर भी कोई दिक्कत है तो प्लीज़ डू कमेंट, और अगर आप हमारे नए बच्चे हो तो प्लीज़ शेयर करो। और हाँ, कल ही हमारा एक नया बैच भी स्टार्ट होने वाला है, अब उस बैच में हम क्या-क्या अनाउंस करने वाले हैं ये तो आप लोगों को कल ही पता चलेगा। So stay tuned for the launching of the new batches. Okay, take care बच्चों एंड बाय बाय।